नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास poco m2 है, m3 है या कोई और मॉडल है पोको का, तो यहाँ पे आप ये जो नीचे से स्लाइड करने के बाद app drawer की setting देखने को मिल जाती है, इस टाइप से ऐप्स देखने को मिलते हैं, तो ये आप कैसे फिक्स कर सकते हैं। ये वाली स्क्रीन अगर शो नहीं हो रही है app drawer की और home screen पे ही सारे आइकन शो हो रहे हैं, तो, तो app drawer वापस लेके आने के लिए आप यहाँ पे चले जाएंगे स्क्रीन पे टच करके setting पे। Setting पे जाने के बाद मोर का ऑप्शन है, मोर पे आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे home screen का ऑप्शन है, home screen पे आप क्लिक करेंगे। ठीक है, app drawer वाला मैंने on कर रखा है, बाय डिफ़ॉल्ट आपका यहाँ पे क्लासिक होगा। अगर नीचे से स्लाइड करने पे app drawer नहीं आ रहा है तो app drawer पे आप क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पे स्लाइड करने पे app drawer आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे सजेशन आपको बंद रखना है और कैटेगरी आपको यहाँ पे बंद कर देनी है ताकि आपको ज़्यादा पेज ना मिले। और बैकग्राउंड में आपको यहाँ पे, अ, लाइट या फिर डार्क रखना है, वो चेंज कर लेंगे। ओपेसिटी यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं, ट्रांसपेरेंसी कि कितनी लाइट या फिर डार्क होनी चाहिए। और इसके बाद अप्लाई पे क्लिक कर देना है। और इसके बाद यहाँ पे जब आप ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो देख सकते हैं app drawer आपको शो होने लग गया है और कैटेगरी मैंने हटा दी थी यहाँ पे, और सारी एप्लीकेशन आपकी एक ही जगह पे मिल जाती है। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।